Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं defence related current affairs, that is हम DRDO पे बहुत डिस्कस करने वाले हैं। जितने भी मिसाइल्स हमने रिसेंटली पिछले एक साल में देखी हैं उनके बारे में भी डिस्कशन होगा। ओके, तो हम हेडिंग देख सकते हैं DRDO डिफेंस करंट 2022। तो चलिए स्टार्ट करते हो, देखते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो करंट में न्यूज़ में थी पिछले एक साल में, रिमेंबर 2022 में। तो let's start. Okay, सबसे पहले तो DRDO स्टार्ट करने से पहले अगर मैं पूछूं DRDO का चेयरमैन कौन है, पहले तो DRDO का फुल फॉर्म क्या है, that is defence research and development organisation. और उसके जो लेटेस्ट चेयरमैन है याद रखिएगा इंडियन साइंटिस्ट है जो न्यूली अपॉइंट हुए, इनका नाम याद रखना आपको समीर कमत। ओके, तो समीर कमत जो है वो रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं। इन्होंने रिप्लेस किया है सतीश रेड्डी को, रिप्लेस करके अब नए कमत जो है वो अपने DRDO के चेयरमैन बन गए हैं। DRDO की हम बात करते हैं, 1958 में DRDO स्टैब्लिश हुआ था। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आता है। ये चीज आपको याद रखना है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर ये आता है। तो ये तो बेसिक सा पहला करंट था कि चेयरमैन कौन है पता होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट न्यूज अगर हम डिफेंस से रिलेटेड बात करें तो twelfth edition of defence expo जो हुआ है अभी रिसेंटली, ये गांधीनगर गुजरात में हुआ है 2022 का। रिमेंबर, तो पूछा सकता है कहाँ हुआ है, तो गांधीनगर गुजरात में हुआ है। और इस बार की थीम जो रही है वो है पाथ टू प्राइड। रिमेंबर, मैं बता दूं इस लेक्चर की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडियन फ्लैग से फ्लैग, अच्छा ये जो twelfth edition of defence expo हुआ किससे रिलेटेड था याद रखिएगा, इंडियन फ्लैगशिप एग्जीबिशन होता है यहाँ पर, यहाँ पर लैंड, नेवल और होमलैंड सिक्योरिटी सिस्टम के बारे में सब चीजें बताई जाती हैं। ओके, तो ये उससे रिलेटेड होता है। तो जैसे याद रखिए एक एग्जीबिशन टाइप का होता है और इस बार कहाँ हुआ, गांधीनगर गुजरात में हुआ है। आगे बढ़ते हैं थर्ड न्यूज में, that is INS Vikrant. आने के चांसेस हंड्रेड परसेंट आईएनएस विक्रांत पर। आईएनएस विक्रांत क्या है पहले बता दूं, इंडिजीनियसली खुद से बनाया हुआ बिल्ट और लार्जेस्ट एयरक्राफ्ट कैरियर है। रिमेंबर, एयरक्राफ्ट्स को ले जाएगा। देखिए आप यहां पर देख सकते हैं किस तरह एयरक्राफ्ट यहां पर आ जाएंगे और एयरक्राफ्ट को आप एक प्लेस से दूसरी प्लेस कैरी कर सकते हैं। ओके, तो वो बनाया गया है, आईएनएस विक्रांत नाम है। क्वेश्चन आएगा इसको बनाया किसने, built by Cochin shipyard limited. ये पहला चीज आपको याद रखना है। इसको कमीशन कर दिया है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने, किस दिन किया डेट भी पूछी जा सकती है, तो सेकेंड सितंबर 2022, कहां से, कोची से, ये भी याद रखना आपको, ठीक है। अब एयरक्राफ्ट कैरियर इंडिया के पास अगर एट प्रेजेंट में पूछूं ऑपरेशनल कितने हैं तो दो हो गए हैं। ये तो लार्जेस्ट है ही आईएनएस विक्रांत, इससे पहले याद रखिए आईएनएस विक्रमादित्य भी था। ओके, तो दो ऑपरेशनल एयरक्राफ्ट कैरियर है और इंडिया का पहला इंडिजीनियसली खुद से बनाया हुआ एयरक्राफ्ट कैरियर है that is INS Vikrant, इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज में आईएनएस ध्रुव। आईएनएस ध्रुव क्या है, यहाँ इमेज तो मैंने सबकी बना रखी है, आप देख सकते हैं। आईएनएस ध्रुव है क्या, इंडिया की पहली न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग शिप है, रिमेंबर। तो मिसाइल को, न्यूक्लियर मिसाइल को ट्रैक करने की शिप बनाई गई, इसका नाम है आईएनएस ध्रुव और इसको बनाया है Hindustan shipyard limited and DRDO ने, जिसका नाम मैंने अभी आपको बताया, DRDO और हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने इसको बनाया। तो अगेन इंपॉर्टेंट है, न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग शिप है। तो पूछा सकता है अभी recently nuclear missile tracking ship का नाम क्या है, ऑप्शंस आपके सामने रहेंगे तो आपको करेक्ट आंसर मार्क करना है INS Dhruv. Okay, next move करते हैं, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी। ये है क्या? देखिए अभी राजनाथ सिंह ने, अभी आप न्यूज में भी सुना होगा आपने, राजनाथ सिंह जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने दो वॉरशिप जो है इंडियन नेवी को प्रोवाइड की है। याद रखिए दो वॉरशिप है, इसका नाम क्या है, आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी। ये है क्या, चलिए मैं इसको डिस्कस करता हूं। सबसे पहले याद रखिएगा आईएनएस सूरत और उदयगिरी दोनों ही प्लेस के नाम पर है, किसी भी लोकेशन के नाम पर है, बिल्कुल सही है, किसी लोकेशन के नाम पर है। याद रखिए आईएनएस सूरत और उदयगिरी को लॉन्च किया गया कहां से, Mazagon dock yard shipyard limited से, that is Mumbai में जो है, तो ये भी आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं ये दोनों शिप के बारे में, ठीक है। तो दो I N that is INS Surat की बात करें तो गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है ये, और जो आईएनएस उदयगिरी है वो स्टेल्थ फ्रिगेट है। याद रखिएगा स्टेल्थ फ्रिगेट क्या होता है, एक सिमिलर होती है नेवल शिप की तरह, बट नेवल शिप से थोड़ी छोटी होती है, रिमेंबर मैंने लिखा है बट स्मॉलर इन साइज अगर मैं स्टेल्थ फ्रिगेट की बात करूं तो, ठीक है। तो पहले सूरत की बात कर लेते हैं, आईएनएस सूरत की, फिर उदयगिरी की बात करते हैं। देखिए आईएनएस सूरत की अगर बात करें तो एक प्रोजेक्ट था, प्रोजेक्ट 15B, जिसको आप विशाखापट्टनम क्लास भी कहते हैं। इसके अंदर चार शिप्स बनाई जा रही थी जो कि मिसाइल डिस्ट्रॉयर थी, गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर थी। वो चार शिप थी विशाखापट्टनम, मोरमागांव, इम्फाल और सूरत। तीन बन चुकी थी, लेटेस्ट जो फोर्थ थी आईएनएस सूरत, उसको लॉन्च किया गया। इसे मैं लिखा it is the last ship of project 15B, fourth ship है ये, that is INS Surat. Okay, जबकि हम आईएनएस उदयगिरी की बात करें तो ये किस प्रोजेक्ट के अंदर बन रही थी, प्रोजेक्ट 17A के अंदर, रिमेंबर। और इसको हम नीलगिरी क्लास भी कहते हैं। इसके अंदर टोटल अगर हम देखा है तो seven advance guided missile frigates बनाए जा रहे थे। ओके, सेवन शिप्स मतलब लॉन्च की आई थी, जिनमें से ये लास्ट नहीं है, ये तो थर्ड शिप ही अभी लॉन्च हुई आईएनएस उदयगिरी, अभी चार और लॉन्च होंगी, ठीक है। और इसकी अगर मैं क्लास बताऊं तो नीलगिरी, उदयगिरी और हिमगिरी, याद रखिएगा। अब इसी में बताऊं नीलगिरी, अब कहेंगे सर ये तो तीन है, आपने सात बोली, तो मैं आपको बता दूं, आपको याद रखना है कि अभी देखो सात, इसके अंदर total seven advance guided missile frigates launch की जाएंगी। अभी आईएनएस उदयगिरी लॉन्च की गई है, आपको सिर्फ इतना रखना है किस प्रोजेक्ट के अंदर आती है, प्रोजेक्ट 17A के अंदर, ये थर्ड शिप है। अब देखो कौन से नंबर की शिप है ये कभी कोई नहीं पूछेगा आपसे, वो तो मैं आपको बता रहा हूं बस, ठीक है। प्रोजेक्ट 15 भी कंप्लीट हो गया क्योंकि जितनी भी चारों शिप बोली गई थी, फोर्थ शिप लॉन्च कर दी गई है आईएनएस सूरत। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, INS Sindhu Dhwaj. This is very important. इसको कमीशन, इसको डीकमीशन किया गया है क्योंकि 35 साल, 35 इयर्स ऑफ सर्विस ये ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुकी थी, तो इसको विशाखापट्टनम से याद रखिए इन आईएनएस सिंधु ध्वज को पूछा सकता है आपसे, इसको डीकमीशन कर दिया गया है। ओके, तो ये भी एक सबमरीन थी, आप देख सकते हैं सबमरीन थी जिसको अब डीकमीशन कर दिया गया, मतलब ये आउट ऑफ सर्विस हो गई है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं आईएनएस अरिहंत की। आईएनएस अरिहंत भी इंपॉर्टेंट है, ये भी एक सबमरीन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक सबमरीन आपको दिख रही होगी। आईएनएस जो अरिहंत है ये न्यूक्लियर powered ballistic missile capable submarine है। Remember, so nuclear ballistic missile capable submarine है, याद है न्यूक्लियर मिसाइल्स को फायर कर सकती है। ओके, और जो कि इंडिजीनियसली बनाया गया है इंडिया द्वारा, तो इंडिया ने इसको बिल्डअप किया, इंडिजीनियसली बिल्ड है, बाहर से ली हमने खुद बनाई है। ओके, अभी रिसेंटली न्यूज में आईएनएस अरिहंत क्यों आ गया? इसने रिसेंटली सक्सेसफुली लॉन्च किया है न्यूक्लियर कैपेबल, मैंने बताया ना मिसाइल वगैरह जो बैलिस्टिक मिसाइल कैपेबल है, तो उसने अभी रिसेंटली टेस्टिंग की है किसकी, एस एल बी एम की। एस एल बी एम क्या है? सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल की अभी टेस्टिंग की है बे ऑफ बंगाल में, इसलिए आईएनएस अरिहंत न्यूज में भी आ गया है एस एल बी एम की वजह से। ओके, तो आईएनएस अरिहंत आपको याद रखना है क्या एक सबमरीन है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं प्रोजेक्ट 75 की। This is very important project, project 75। देखिए प्रोजेक्ट जो 75 है इसके अंदर Indian navy six electric sorry diesel electric attack submarines बनाई थी। याद रखिए कितनी, six diesel electric attack submarine. अभी तक इन छह सबमरीन की अगर मैं बात करूं तो चार तो कमीशन हो चुकी हैं, दो सी ट्रायल्स में उनको भी लॉन्च कर दिया गया बट सी ट्रायल्स में है। जो चार कमीशन हुई उनका नाम है I N S Kalvari, I N S Khanderi, I N S Karanj, I N S Vela. Remember, तो तीन के से नाम है और तीन वी से नाम है, तो चार तो हो गई हैं लॉन्च कमीशन और दो जो सी ट्रायल्स में है I N S Vagir और I N Vagsheer. Remember, तो आप देख रहे होंगे तीन वी से हैं, तीन के से हैं, ऐसे नाम याद कर सकते हो। तो सबमरीन्स हैं जो प्रोजेक्ट 75 के अंदर बिल्डअप हो रही है, अभी न्यूज़ में एक एक करके चलती ही रहती हैं ये। ओके, कभी ये लॉन्च होती हैं फिर कमीशन होती है, इससे न्यूज़ में आ जाती है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है पिनाका रॉकेट सिस्टम। ओके, मेरे पास आप देख रहे होंगे मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर आपको दिख रहे होंगे, रॉकेट्स दिख रहे होंगे, ये Pinaka rocket system. Remember, so multiple rocket launchers हैं पिनाका रॉकेट्स। ओके, इसको DRDO ने बनाया हुआ है और मैन्युफैक्चर्ड किया है इसको टाटा एंड एल एन टी ने। रिमेंबर, टाटा एल एन टी ने इसको मैन्युफैक्चर्ड किया है। अभी न्यूज़ में क्यों आ गया पिनाका, तो बहुत पुराने से भी है, क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि इंडिया ने अभी डील की है, डिफेंस डील की है अर्मीनिया के साथ फॉर पिनाका रॉकेट सिस्टम। तो रॉकेट सिस्टम के साथ अर्मीनिया के साथ डील की है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके साथ, इंडिया ने किस कंट्री के साथ पिनाका रॉकेट के लिए डील किया, तो आंसर अर्मीनिया है। ओके, नेक्स्ट मूव करते हैं, दैट इज मिसाइल्स की मैं बात करूं तो मिसाइल स्टार्ट करने से पहले थोड़ा मिसाइल के बारे में थोड़ा बेसिक आपको बता दूं। सबसोनिक मिसाइल, सुपरसोनिक मिसाइल और हाइपरसोनिक मिसाइल। याद रखिएगा, अगर जो मिसाइल है उसकी स्पीड जो है वो स्पीड ऑफ साउंड से कम है तो उसे कहते हैं सबसोनिक। अगर आपको याद रखना है स्पीड ऑफ साउंड से ज़्यादा है तो उसे कहते हैं सुपरसोनिक मिसाइल। और अगर उसकी स्पीड ऑफ साउंड से थ्री टाइम्स, याद रखिएगा ये five times approximate, three to five times speed उसकी है तो उसको कहते हैं हाइपरसोनिक। ओके, तो ये आपको याद रखना स्पीड ऑफ साउंड के हिसाब से स्पीड ऑफ साउंड कितना है, 343 मीटर पर सेकेंड। ओके, तो उसके अकॉर्डिंग सबसोनिक, सुपरसोनिक और हाइपरसोनिक मिसाइल हम नाम यूज करते हैं, तो कंफ्यूज मत होइए कभी कोई बात करे तो। चलिए अब बात करते हैं इसी में स्मार्ट की बात करते हैं। स्मार्ट क्या है? S M A R T full form है supersonic, okay, missile assisted release of torpedo. तो ये है पूरा फुल फॉर्म स्मार्ट का। अब कुछ लोग जो मूवीज देखते हैं, नेवी वगैरह की मूवी देखते होंगे, तो आप देखा होगा, लेट सपोज ये पानी है पूरा, ठीक है, यहाँ पर आपकी कोई सबमरीन चल रही है और दूसरी सबमरीन आ रही है, उस पर आपको अटैक करना है, तो आप यहाँ से टोरपेडो फायर करते हैं। आपने देखा होगा मूवीज वगैरह में वो टोरपेडो फायर करते हैं, फिर इसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो टॉर्पेडोज तो आपने यहाँ पर सुना होगा, बट यहाँ पर नाम देखिए पूरा क्या है, supersonic missile assisted release of torpedo, ठीक है। अब ये है क्या, देखिए हम तो जनरली देखा पानी के अंदर से ही टोरपेडो फायर किया जाता है, देखिए, बट यहाँ पर देखिए supersonic missile assisted word use किया है। तो बता दूं यहाँ पर ऐसा होगा कि लेट सपोज ये कोई लैंड सरफेस है, ठीक है, यहाँ से एक मिसाइल फायर की जाएगी, ये पानी है आपका, ठीक है, यहाँ नीचे कोई सबमरीन एनिमी की, ठीक है, आपको इसको उड़ाना है, ठीक है, तो आप स्मार्ट के थ्रू क्या करोगे, यहाँ से आपकी मिसाइल फायर की जाएगी, इसे ऊपर जाएगी, फिर पानी के अंदर जाएगी और फिर ये ऐसे करके इसको उड़ा देगी, ओके। तो एक तरीके से आप देख रहे हैं ना कि ये किस तरह का, मतलब पानी में जरूरी नहीं पानी से ही आपको फायर करना पड़े, आप देखिए किस तरह फायर की गई है, यही है स्मार्ट, याद रखिएगा, supersonic missile assisted release of torpedo, remember. इसको अभी गवर्नमेंट ने टेस्ट भी किया है, और कहाँ से टेस्ट करते हैं आप सबको पता है, DRDO की सारी टेस्टिंग व्हीलर आइलैंड से होती है, जिसको आप एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप भी कहते हैं, जो कि उड़ीसा में है। और स्मार्ट को डेवलप किया है DRDO ने और इंडियन नेवी को दे दिया गया है, तो बहुत अच्छी बात है, इंडियन नेवी को मिल गया ये ये ओके। और टोरपेडोज क्या होते हैं वो तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि किस तरह सबमरीन में जाकर अंडर वाटर ये हिट करते हैं, उसे टोरपेडोज कहते हैं। तो ये कुछ इस तरह फंक्शंस पे वर्क करेगी, दैट इज स्मार्ट। मुझे लगता है स्मार्ट है क्या, फुल फॉर्म आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए प्रलय। प्रलय एक मिसाइल है, सिंपल सी एक मिसाइल है, surface to surface ballistic missile है, शॉर्ट रेंज है, 500 किलोमीटर की याद रखिएगा इसकी मिसाइल रेंज है, ये आपको याद रखना है। और रिसेंटली DRDO ने टेस्ट कंडक्ट किया है रिसेंटली, और ये कहाँ से टेस्ट कंडक्ट करते हैं मैंने अभी आपको बताया, Wheeler Island, that is APJ Abdul Kalam का जो द्वीप है जिसको आप व्हीलर आइलैंड कहते हैं, वहीं से ही मिसाइल की टेस्टिंग होती है। नेक्स्ट है अग्नि पी। या अग्नि पी क्या है? अग्नि सीरीज मिसाइल्स तो आपने सुनी होंगी, अग्नि वन, अग्नि टू, अग्नि थ्री, सबकी रेंजेस के अकॉर्डिंग ऐसे अग्नि फाइव तक, फाइव थाउजेंड किलोमीटर तक अपन ने सारी अग्नि की मिसाइल सुनी है। ओके, ये अग्नि पी क्या है? P is for prime, remember. और ये अग्नि सीरीज का ही एडवांस वर्जन है अग्नि पी। इसकी रेंज अगर देखें तो थाउजेंड से टू थाउजेंड किलोमीटर की रेंज है और ये new generation nuclear capable ballistic missile है। So new generation nuclear capable ballistic missile है, एक तरीके से अग्नि सीरीज का ही अपग्रेडेड मॉडल है, रिमेंबर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। अभी देखिए न्यूज में था कि DRDO successfully test fire Agni prime missiles, तो अग्नि प्राइम मिसाइल्स आप समझ जाओ अग्नि पी के नाम से आ सकता है। ओके, नेक्स्ट है हेलेना। हेलेना भी अभी न्यूज में चल रहा है। व्हाट इज दिस हेलेना? आप देख रहे होंगे हेलेना में आपको कुछ मिसाइल्स टाइप की दिख रही होंगी। Yes, they are missiles, they are anti tank guided missiles. Okay, तो जो टैंक्स होते हैं, एनिमी के जो टैंक्स होते हैं, उनको आपको डिस्ट्रॉय करना है तो इस हेलिनास को यूज किया जाता है, टैंक्स को ही उड़ा देती हैं। तो one of the most advance anti tank weapons है वर्ल्ड में, उसको डेवलप किया है DRDO ने, तो बहुत अच्छी बात है। देखिए इंडिजीनियसली हम बहुत सी डेवलप कर रहे हैं, बाहर पे हम डिपेंडेंट अब कम हो रहे हैं, खुद के ही चीज़ें डेवलप की जा रही है। तो हेलिना उनमें से वन ऑफ द एग्जाम्पल है।
इसके आने के चांसेस सबसे कम है, बट स्टिल मैं आपको बता देता हूँ आर एस ट्वेंटी एट सरमत, और इसको हम सतन टू भी कहते हैं। ये है क्या? देखिए इंडिया से रिलेटेड नहीं है ये, बट इन आपको पता हो रशिया यूक्रेन में वॉर चल रहा है, ओके, तो उसी को देखते हुए रशिया ने भी टेस्ट किया अपना इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, उन्होंने टेस्ट की है और ये भी Current Affairs में चला है, इसलिए मैंने इसको कवर किया है, जिसका नाम है सरमत। रिमेंबर, जो इस तरह आपको पता होगा जिस तरह इश्यूज चल रहे हैं बिटवीन यूक्रेन और रशिया, ये टेस्टिंग की है इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल की, है ना। और इसकी रेंज आप देख सकते हैं इलेवन थाउजेंड टू एटीन थाउजेंड किलोमीटर इसकी रेंज है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जो रशियन टेस्टिंग की है, तो न्यूज़ में था इसलिए मैंने आपको बता दिया। ओके, इंडिया से कोई लेन देन नहीं है उसका। V L S R S A M, देखिए फुल फॉर्म अगर बताऊं तो वी एल से है vertical launch, S L S R S A M से क्या है short range surface to air missile, याद रखिएगा सरफेस टू एयर मिसाइल है, जिसको अभी रिसेंटली DRDO इंडियन नेवी ने मिलकर अभी रिसेंटली सक्सेसफुली टेस्ट किया है। इसलिए न्यूज़ में भी था, देखिए मैं लिखा भी India successfully test fired V L S R S A M. तो पूछा सकता है ये V L S R S A M surface to air है, सरफेस टू एयर सरफेस है, एयर टू एयर है, ऐसा पूछा सकता है आपसे आंसर, तो आंसर इसका सरफेस टू एयर मिसाइल है। ओके, नेक्स्ट आते हैं आर्मी डे, नेवी डे और एयरफोर्स डे पे डिस्कस कर लेते हैं। तो आर्मी डे आप सबको पता है फिफ्टीन जैन को हम सेलिब्रेट करते हैं। इस बार आर्मी डे में एक इंपॉर्टेंट चीज़ भी हुई, क्या कि इंडिया की नई यूनिफॉर्म जो है आर्मी की वो अनाउंस की गई। Remember every year a new combat uniform for Indian army was unveiled, remember, तो आर्मी डे में ही किया गया। इसको बनाया है National Institute of Fashion Technology ने, एन आई एफ टी ने बनाया है। और इसमें आप देखेंगे पैटर्न देखेंगे तो कैम, कैमलफ्लेज, याद रखिए कैमोफ्लेज पैटर्न है। कैमोफ्लेज पैटर्न मतलब होता है बड़ा ही ऐसा पैटर्न की जो सराउंडिंग से मैच करता है। तो आर्मी वाले अगर वो ड्रेस पहन के जाएंगे तो आप पता नहीं लगा पाएंगे आर्मी वाले हैं या सराउंडिंग से बड़ा मैच करेगा। कहने का मतलब मैं लिखा है सराउंडिंग से इतना मैच करेगा कि आप उसको स्पॉट करना ऐसी ड्रेस के ऐसे लोगों को बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। तो उस पैटर्न पे इसको बनाया गया है। प्लस न्यू मटेरियल्स भी यूज़ किए गए हैं, कॉटन और पॉलिस्टर यूज़ किए गए हैं जो कि लाइट वेट होते हैं, क्विकली टू ड्राई होते हैं। तो ऐसे देखते हुए एक स्मार्ट ड्रेस जो है वो एन आई एफ टी ने डेवलप की है। ओके, आर्मी डे में ही प्रोवाइड किया था। और आर्मी डे की बात करें तो आपको एयरफोर्स डे भी पता होना चाहिए, एट अक्टूबर को मनाया जाता है, और नेवी डे भी आपको पता होना चाहिए, फोर्थ दिसंबर को सेलिब्रेट करते हैं। ये तीनों दिन आपको याद होना चाहिए, एग्जाम में कभी डायरेक्टली क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। इस बार आपने देखा होगा आयरन बीम जो था बड़ा न्यूज़ में रहा। आयरन बीम है क्या, मैं आपको बता दूं, ये एक laser based missile defence system है, ठीक है। क्या है? Laser based missile defence system है, और ये अभी बड़ा न्यूज़ में भी रहा। ये किसका है सबको पता है, इसराइल का है, बहुत फेमस है। इसका भी यूज़ भी हुआ, जिस तरह आपने देखा होगा न्यूज़ में था। डेवलप किया इसको रफाल एडवांस डिफेंस सिस्टम ने, ओके। और ये जो है remember Rafale advance defence system की बात करूं तो DRDO का ही है, सॉरी इसराइल का ही है। तो मैं लिखा भी आयरन डोम की बात करें या सी डोम की बात करें, ये दोनों ही इसराइल का ही डेवलपमेंट है, याद रखिएगा। तो बड़ा अच्छा डिफेंस उनका है। अब उन पर आप अटैक करेंगे, कोई मिसाइल्स वगैरह लॉन्च होगी तो उनका ये एक्टिव हो जाता है और उनके पर्टिकुलर एरियाज को प्रोटेक्ट करता है। तो दिस इज आयरन बीम, बड़ा ही न्यूज़ में था, तो मैंने आपको बता दिया। ओके, नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि अभी रिसेंटली इंडिया ने, राजनाथ सिंह ने डील की है 12 हाई स्पीड गार्ड बोट्स देने की, किसको बोला है उन्होंने देने को? क्वेश्चन ये आ सकता है डायरेक्टली, तो आंसर है वियतनाम। रिमेंबर वियतनाम एक इंपॉर्टेंट कंट्री आती है इंडिया की साउथ ईस्ट एशिया में, तो वियतनाम के साथ इंडिया ने इंडिया उसको प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट है देखिए इंडिया फिलीपींस ने डील के साइन की, याद देखिए इंडिया फिलीपींस अगेन कितने की, 374 मिलियन डॉलर्स की, किस चीज़ के लिए, for the sale of BrahMos missile. तो बड़ी अच्छी बात है, ब्रह्मोस मिसाइल प्रोवाइड करेंगे हम। ओके, उसकी डील हमने साइन की है। ब्रह्मोस की बात करें तो इंडिया और रशिया का आपने सुना होगा ज्वाइंट वेंचर में ब्रह्मोस मिसाइल बनी थी। इसकी रेंज अगर आप देखें 290 किलोमीटर की है, जो कि एक फास्टेस्ट क्रूज मिसाइल्स में आती है वर्ल्ड में। इसकी स्पीड आप देखेंगे स्पीड ऑफ द साउंड से करीबन 3 टाइम्स ज़्यादा है, दैट इज अराउंड 2.8 मैक इसकी स्पीड है। ओके, और ये कहीं से भी लॉन्च किया सकती है, आप सबमरीन से इसको लॉन्च कर सकते हैं ब्रह्मोस मिसाइल को, आप शिप से लॉन्च कर सकते हैं, एयरक्राफ्ट से लॉन्च कर सकते हैं, इवन लैंड से भी लॉन्च कर सकते हैं। ओके, तो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ब्रह्मोस की बात करें तो आपको पता होगा यूपी में आपका जो लखनऊ है, ओके, वहीं पर राजनाथ सिंह ने ब्रह्मोस मिसाइल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी लगा रखी है। तो एक क्वेश्चन कभी कभी पूछा जाता है कि ये मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कहाँ स्टैब्लिश है, आंसर लखनऊ है। और ब्रह्मोस की बात करें तो इंडिया रशिया आपके दिमाग में जरूर आएगा, बट इंडिया ने अभी याद रखिएगा जो डील साइन की है वो किसके साथ, ब्रह्मोस को बेचने की किसके साथ डील साइन की है, that is Philippines. Okay, next आते हैं, this is important S W L R. पूछा जाता है एस डब्ल्यू एल आर है क्या? स्वाति वेपन लोकेटिंग रडार, याद रखिएगा, मतलब जो एनिमी के वेपन्स होंगे उसको लोकेट करने के लिए ये एस डब्ल्यू एल आर बनाया गया है, जिसको DRDO ने डेवलप किया है और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने इसको बिल्डअप किया है। मैंने लिखा भी है, ये क्या करेगा, आपको एक तरीके से ऑटोमेटिक फास्ट और एक्यूरेट लोकेशन बता देगा किसकी, एनिमी की वेपन्स की। ओके, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, स्वाति आपसे पूछा सकता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट, थोड़ा पुरानी हो गई बट इंपॉर्टेंट होगी कि कोविड के बाद कोविड में DRDO का क्या रोल रहा, थोड़ा सा तो मैं आपको एग्जांपल बता दूं। Two D G, that is two dioxy D glucose, remember ये एक एंटी कोविड ड्रग है जो 2021 की न्यूज़ है, बट इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि एंटी कोविड ड्रग है जिसको DRDO ने मिलके किसके साथ, रेड्डी लैब के साथ मिलके इसको डेवलप किया है। तो that is why it is important क्योंकि DRDO का इसमें रोल है। ऐसे ही कोविड की बात करें तो याद रखिएगा ये कोविड नाइन्टीन की एंटीबॉडी डिटेक्शन किट है जिसको डेवलप किसने किया था, DRDO ने, रिमेंबर। और इसका नाम क्या है, डिपकोवन, रिमेंबर। तो नाम से ही पता चल रहा है DRDO, डी से आप लगा सकते हैं। डिपकोवन जो है वो एक एंटीबॉडी डिटेक्शन किट थी 2019 की न्यूज़ में, सॉरी दो हज़ार 21 की न्यूज़ में सब चला था, बट स्टिल इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब आपने अगर फ्लाइंग की ट्रेनिंग वगैरह लेनी है तो उसके लिए देखिए हंसा एनजी, याद रखिए पहले एक्चुअली जो फ्लाइंग ट्रेनर होती है, ट्रेनिंग हेलीकॉप्टर ये होती थी, प्लेन्स होती थी वगैरह, याद रखिएगा, इनको हम बाहर से मंगवाते थे, ठीक है। अब ये इंडिजिनियसली इंडिया में बनेगी, तो इंडिया की पहली इंडिजिनियसली आप देख सकते हैं फर्स्ट इंडिजिनियसली फ्लाइंग ट्रेनर जो बन गई है वो उसका नाम है आपका देखिए हंसा एनजी, रिमेंबर। और इसको बनाया है C S I R N A L ने। सी एस आई आर का नाम तो आपने सुना होगा, ठीक है। एन ए एल क्या है? नेशनल एरोस्पेस लैब, रिमेंबर। इन्होंने मिलकर इसको डेवलप किया है। तो अब आपको बाहर से नहीं, आप इंडिया की खुद की इंडिजिनियसली बिल्ट फ्लाइंग ट्रेनर हो सकती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर, शायद आपने अगर मूवी देखी, मूवी नहीं फैमिली मैन की सीरीज देखी होगी, फैमिली मैन 2 में, तो एंड में जब वो लेके उड़ती है, आपने सीन देखा होगा, तो वो यही रहता है, याद रखिए फ्लाइंग ट्रेनर ही रहती है। ओके, चलिए आगे आते हैं। Next, this is again important, Indian navy ने कमीशन किया है क्या, मैं आपको बता दूं, पहला A L H squadron. A L H क्या है पहले ये बताना चाहिए आपको, बता दूं, advance light helicopter, remember advance light helicopter का squadron I N A S three twenty four. तो ठीक है, याद रखिएगा, मतलब ए एल एच के अंदर उन्होंने लॉन्च किया है I N A S. What is I N A S? Indian naval air squadron, ठीक है। 324 एक हेलीकॉप्टर है, रिमेंबर, जिसको लॉन्च किया गया विशाखापट्टनम से, इंडियन नेवी ने लॉन्च किया है, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। तो देखिए मैंने नाम भी लिख रखा है कि इसमें दो चीज याद रखनी है कि इंडियन नेवी ने क्या कमीशन किया है, पहला ए एल एच स्क्वाड्रन, मतलब ए एल एच स्क्वाड्रन मतलब फिर बता रहा हूँ एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर का पहला स्क्वाड्रन लॉन्च किया, इसका नाम क्या है I N A S three two four, remember. तो इसको लॉन्च किया, इसका नाम जो है वो केस्ट्रल्स रखा गया है। केस्ट्रल मतलब क्या होता है? Bird having good sensory qualities, उसका मतलब ये होता है। तो उसको लॉन्च किया, हेलीकॉप्टर आप मेरे सामने देख रहे होंगे, जिसको कमीशन किया गया विशाखापट्टनम से, ओके। और ये पहला नेवल स्क्वाड्रन है, ठीक है, नेवल स्क्वाड्रन है जो कि ईस्टर्न सी बोर्ड के लिए है। ईस्टर्न सी बोर्ड के लिए आप मैंने आपको नेवल कमांड्स वगैरह बता रखे हैं, ठीक है। तो ईस्टर्न सी बोर्ड के लिए, ईस्टर्न सी बोर्ड का कमांड आपको पता है विशाखापट्टनम है, ठीक है। तो उसके लिए पहला नेवल स्क्वाड्रन जो है इसका नाम है I N A S three two four, okay. और ये किसके अंदर आता है? That is A L H squadron का है, A L H squadron, squadron का ही हिस्सा है, रिमेंबर। तो ए एल एच क्या है? Advance light helicopter. ये एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर के जो अलग अलग आप देख रहे हैं किस तरह हेलीकॉप्टर्स लॉन्च किए जा रहे हैं। तो अगर हम बात करें ए एल एच की, इसको डेवलप करता है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, एच ए एल इसको डेवलप कर रखा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, बजाय लाइट सेंस में आप इसको याद कर सकते हैं क्योंकि ये भी न्यूज़ में रहा है। आ, ये थोड़ी पुरानी न्यूज़ हो गई बट इंपॉर्टेंट है। स्काई रूट एयरोस्पेस की बात करें, एरोस्पेस की बात करें, आजकल बहुत न्यूज़ में चल रहा है। ये है क्या, याद रखिएगा ये एक स्पेस टेक्नोलॉजी स्टार्टअप है जो कि हैदराबाद बेस्ड है, रिमेंबर। तो पहली बात तो ये Hyderabad based Skyroot aerospace है, याद रखना है ये स्टार्टअप है, ठीक है। अभी इन्होंने क्या किया है, इंडिया का पहला privately build cryogenic rocket engine launch किया, इसका नाम क्या है, धवन वन। तो शिखर धवन के नाम से याद कर सकते हैं। Cryogenic indigenously sorry प्राइवेटली, याद रखिए privately build cryogenic rocket engine launch किया है। और किसने किया है? स्काई रूट एरोस्पेस, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। इंडिया का खुद का बनाया हुआ fifth generation advance medium combat aircraft को अब रन किया जाएगा, रिमेंबर, जो कि इंजन, हम इसका इंजन खुद डेवलप कर रहे हैं। कौन मिलकर डेवलप कर रहा है? DRDO के साथ सैफरन। सैफरन मैं बता दूं एक फ्रेंच मेकर कंपनी है, वो और DRDO मिलके, remember French engine maker company है, वो और DRDO मिलके हम इंजन अपना खुद बना रहे हैं, किसका? Fifth generation advance medium combat aircraft का, ठीक है। आप एयरक्राफ्ट यहाँ पर देख सकते हैं, ये बना हुआ है, इसका इंजन जो है वो हम खुद बना रहे हैं। इंजन 125 के एन इंजन जो है वो इंडिजिनियसली बिल्ड हो रहा है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और engine will be develop by, मैंने अभी आपको बताया DRDO और सैफरान जो है, जो कि एक फ्रेंच बेस्ड मेकर कंपनी है, वो मिलकर बना रही है। तो ये भी देखिए करंट अफेयर न्यूज़ में था, जो जो करंट अफेयर न्यूज़ में होता है उसको मेरा काम है पूरा बताना आपको, इसमें आपको पता रहे, ठीक है। स्प्रिंट चैलेंज इंपॉर्टेंट है, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने लॉन्च किया है इस चैलेंज को। और ये चैलेंज का क्या काम है? इंडिजीनियसली हमें टेक्नोलॉजी बिल्ड करनी किसमें? इंडियन नेवी में। तो पूछा जाता है किसके लिए इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी की बात की जा रही है, तो इंडियन नेवी के लिए बात की जा रही है और अभी रिसेंटली इस चैलेंज को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है पद्मा, फुल फॉर्म है payroll automation for disbursement of monthly allowances, okay. तो नाम से पता चला एक पेमेंट सिस्टम आपको दिख रहा होगा, तो एक सेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम है। किसके लिए पेमेंट सिस्टम है? तो याद रखिएगा इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए, ठीक है। तो इसको भी रिसेंटली लॉन्च किया गया है, payroll automation for disbursement of monthly allowances. तो पूछा सकता है आपसे ये पेमेंट सिस्टम किसके लिए, तो कोस्ट गार्ड के लिए, ओके। चलिए आगे अग्निकुल की बात करें। अग्निकुल भी बड़ा न्यूज़ में चला। ये अग्निकुल क्या है? देखिए अग्निकुल कॉस्मोस जो है ये एक स्पेस टेक स्टार्टअप है, ये भी एक प्राइवेटली स्पेस टेक स्टार्टअप है, पहली बात आपको याद रखना होगा। और इसने ही अभी इंडिया का पहला first three D printed rocket engine manufacturing factory launch बनाई है। रिमेंबर किसने? इसने, अग्निकुल कॉस्मोस ने। और कहाँ बनाई है? आईआईटी मद्रास में बनाई गई है, रिमेंबर, जो कि चेन्नई में है। तो आपको याद रखना Agnikul launches India first rocket facility for three D printing, printed engine, मैंने अभी आपको बता दिया है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री जो है वो आईआईटी मद्रास में बनाई गई है, चेन्नई में। तो this is also important, okay. Next ITBP ने क्रिएट किया है पहला, पहला तो नहीं कहेंगे, देखो इंडिया का पहला तो मैं आपको बता दूं माउंट, उत्तराखंड में था, क्या पहला, लेकिन इन्होंने आईटीबीपी ने पहला क्या बनाया, नॉर्थ ईस्ट का पहला है ये, याद रखिएगा। तो ITBP create first mountain warfare training school, ठीक है, first mountain warfare training school north east का पहला है, ठीक है। वैसे और इंडिया का सेकंड नंबर का है ये, ठीक है, जो कि एलएसी, जो आपको पता हो इंडिया और चाइना की बॉर्डर लगती है, उसको गार्ड करेगा, ठीक है, उसको guard for LAC guarding troops के लिए स्कूल डेवलप किया जा रहा है। इसका नाम क्या है? Mountain warfare training school, okay. और ये कहाँ बन रहा है? नॉर्थ ईस्ट में, सिक्किम में। मैंने आपको बताया ये नॉर्थ ईस्ट का तो पहला है, बट इंडिया का सेकंड है, तो इससे पहले जो है वो उत्तराखंड में ऑलरेडी बन चुका है, ठीक है। और याद है कि इसको डेवलप कौन करा? आईटीबीपी ने इसको बनाया है, ठीक है। तो अभी जो सेकंड वाला बना है इसको आईटीबीपी ने बनाया है, और पहला जो था उत्तराखंड में ऑलरेडी स्टैब्लिश्ड है, ओके।
नेक्स्ट बात करते हैं एडवांस चाफ टेक्नोलॉजी जो कि DRDO ने डेवलप की है। अब ये चाफ टेक्नोलॉजी क्या होती है ये आपको पता होना चाहिए। देखिए ये क्या होता है कि आपके जो जेट्स होते हैं, आईएएफ के जो जेट्स होते हैं, ठीक है, एयरफोर्स के जेट्स होते हैं, उसको मिसाइल अटैक से प्रोटेक्ट करने के लिए ये एडवांस चाफ टेक्नोलॉजी बनाई जाती है। ये टेक्नोलॉजी क्या करती है, याद रखिए एक तरीके से एनिमी के रडार को डिसगाइड कर देती है, ओके, डिस्ट्रैक्ट कर देती है। तो वो होती है टेक्नोलॉजी और जिसको डेवलप किया है DRDO ने। तो DRDO की टेक्नोलॉजी है, इंपॉर्टेंट है, इंडिजीनियसली है, इसलिए एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट थी। ओके, तो ये थी पूरी डिफेंस की जो भी चीज़ें न्यूज़ में थी मैंने कवर कर दी है। अब आप लोग सोचोगे सर स्पेस की भी कवर कर दीजिए 2022 की जो भी होगा, आपको ऐसा लगता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, हम ज़रूर बनाएंगे उस पर भी वीडियो। ओके, अगर आप मेरे इंडिविजुअल कोर्सेज को जानना चाहते हो तो Application का नाम आपको दिख रहा होगा, तुरंत Application डाउनलोड कर लो। रिमेंबर वहाँ पर आपको मेरे सारे कोर्सेज अवेलेबल होंगे, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सारे कोर्सेज आपको मिलेंगे। अगर आप डिफेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और आप डिफेंस एग्जाम चाहे वो सीडीएस हो, एनडीए हो, अग्निवीर के एग्जाम्स हो, किसी की प्रिपरेशन कर रहे हो और आप चाहते हो उसकी टेस्ट सीरीज हम लगाना चाहते हैं तो एक बार ऐप को डाउनलोड करो देवाशीष क्लासेस, वहाँ पर आपको सारे डिफेंस एग्जाम्स के एक साथ मैं आपको सारी टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कर दूंगा। तो Application को डाउनलोड करके विजिट जरूर करना। प्लस अगर आपको नोट्स चाहिए, Handwritten Notes, तो आप ऑर्डर कर सकते हैं, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से आप नोट्स को सैंपल चेक कर सकते हैं और ऑर्डर कर सकते हैं। ओके, UPSC एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए तो हम लोग स्पेशलिस्ट पढ़ाते हैं, आपको प्रॉपर गाइडेंस देते हैं, तो उसके लिए आप हमको एक बार कॉन्टैक्ट जरूर करें, एक बार ऐप को विजिट करें, आप हमारे कोर्सेज को देखिए, ऑप्शनल से लेके सारी क्लासेस आपको अवेलेबल होंगी और आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होगा। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स जो डिफेंस एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको ज़रूर ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। Thank you.